चोरी के दोरान सीक्योर्टी गाड की हत्या का मामला गॉलेर पुलिस ने 12 घंटे में है सोचा लिया पुलिस ने आरोपी को चोरी की गई नग्जी से गिरफतार कर लिया आरोपी को गिरिफतार करने के बाद अती पुलिस अधिक्षक साथेंद्रे सिहंत उमर द्वारा बताया गया कि मामली को गंभिरता से लेते हुए पुलिस द्वारा तैयार की हुई यूजना के अंतरगत पुलिस अपराधी तक 12 घंटे के अंदर पहुँच गई आरोपी नंद किशोर से पुस्ताच के दौराण चोडी की गए नग्दी के साथ जर्म भी कबूल कर लिया है उसने आरोपी नंद किशोर ओर वोला जो की लाला का बाजार माधा अगंज मे रहता है बताया गया है कि चोडी के दौराण चोकीडार द्वारा विरोगत करने पर उसने हट्या की घटना को अंजाम दिया जगन ने हट्या को अंजाम दिया था एक आरोपी ने वहां चोरी करने के लिए गुशा था और उसने दो दुपानों के ताले थोड़े और उसके बाद वहां पर चौकिदार थे उसकी भी अत्या कर दी ती तो उसका खुलासा कल ही हो यू और उसने जयो घटना में चाकू का उप्यों किया था और ख़्यामद हो गया एक बड़ा है जिसका उप्यों हिया मेरा था ने कलाप तोड़ने के लिए यह कली भरी भारत ताओ जो कर दो दुपार थे दोत्री पानाशूच्ञों से उसमें जो मदी चुराई थी वही आरोपी यह नंद किशोर भोला निखिल यह यह मामा का बजार का रहने वाला है मादोगंज का अठारा साल एक अठारा साल की एज एसकी और यह कुछ दिन पहले इसने काम किया था पाँछे महीने पहले तो इसके दिमाग में था कि यहां से हमें पैसा मिल सकता है जी गोएंग दुकाने उसकी सब देखी हुई थी और चूंकि दुकाने देखी थी तो वहां गया और उसे यह अंदाज था कि चोकीदार है जो अग्रद है साइद और यह यह करेगा सो रहा होगा पिकर उसने जब ताला तोड़ने का प्रयास किया तो चोकीदार जाग गया गॉलर से रेकेश शर्मा की रिपोर्ट आएंसी 24 न्यूज